नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे immunity के ऊपर। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कोविड की चाहे वो फर्स्ट वेव रही हो या सेकेंड वेव, जिन लोगों की immunity बहुत अच्छी रही है वो लोग इससे लड़के अब बहुत अच्छे से बाहर निकल आए हैं और जिन लोगों की immunity अच्छी थी उनको ये इन्फेक्शन होने ने भी, भी नहीं पाया। लेकिन जिनकी immunity ख़राब थी, जिनकी शरीर अंदर से कमज़ोर था, वो लोग इस परेशानी से बहुत ज़्यादा सफ़र रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी दोस्तों कुछ ऐसे natural हर्ब्स या natural स्पाइसेस के बारे में जिनके प्रयोग से आप अपनी immunity को बहुत हद तक बढ़ा सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वैसे तो जो हमारी immunity है उसको बढ़ाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। कुछ सप्लीमेंट्स होते हैं, कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं जिनको करने से आप अपनी immunity को अच्छा रख सकते हैं। डाइट अपनी आप अच्छी रख के immunity अच्छी रख सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी स्पाइसेस हैं जिनके बारे में आपने बहुत बार सुना होगा, ऐसी स्पाइसेस या ऐसी हर्ब्स, चाहे आपने सुना होगा मिल्क, जो हल्दी वाला दूध लेना या काढ़ा लेना या ऐसे जूसेस का प्रयोग करना जिससे आप immunity को बढ़ा सकते हैं। बिल्कुल बढ़ा सकते हैं दोस्तों। जैसे कि जो सबसे ज़्यादा कॉमन immunity के लिए जो स्पाइसेस या हर्ब्स हैं उनको बताया जाता है, उनमें से है आंवला। आंवला आप जानते हैं बहुत ही अच्छा एक रिच सोर्स है विटामिन सी का, जिसके प्रयोग से आप अपनी immunity को अच्छा रख सकते हैं। दूसरी है तुलसी। आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं तुलसी एक, एक बहुत एक औषधि, एक क्वीन मानी जाती है कि उसमें इतनी अच्छे औषधीय गुण पाए जाते हैं, उसमें इतनी एंटी अच्छी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है। इवन आंखों से संबंधित समस्याओं में भी तुलसी बहुत अच्छा काम करती है। नेक्स्ट जो बहुत ज़्यादा कॉमन यूज़ होने वाले जो स्पाइसेस हैं या फिर हर्ब्स हैं उसमें आता है गिलोय। गिलोय दोस्तों आप जानते हैं क्रीपर है, एक बेलदार पौधा होता है। इसको एक अमृत बोला जाता है क्योंकि इसके अंदर इतनी अच्छी मेडिसिनल प्रॉपर्टी पाई जाती है कि इसको एक अमृत का रूप मा-, रूप माना जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो आपके शरीर के तमाम रोगों को ठीक करने में मददगार होती है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों जो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है वो है हल्दी। हल्दी आप जानते हैं इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी पाई जाती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, तो ये भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। नेक्स्ट है दोस्तों अश्वगंधा। अश्वगंधा भी आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं कि उसके अंदर हमारे मानसिक परेशानी को ठीक करने की बहुत ही अच्छी क्वालिटी होती है। स्ट्रेस लेवल हो, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हो, आपका ब्लड शुगर बहुत फ्लैक्चुएट होता हो, तो आप अश्वगंधा का सेवन शुरू करें तो आपको इन सारी परेशानी को ठीक रखने में मदद मिलती है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम ये उठती है कि हमें पता है कि ये इंडिविजुअल जो स्पाइसेस या हर्ब्स हैं हमें विभिन्न परेशानियों में लाभप्रद होती है, लेकिन हम इन सबको एक साथ नहीं ले पाते। कभी किसी चीज़ की अवेलेबिलिटी होती है, कभी किसी चीज़ की अवेलेबिलिटी होती है। दोस्तों इसी परेशानी को ध्यान में रख के आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसा इम्यून केयर जूस इंट्रोड्यूस कर रही है, जिसके अंदर इतनी इम्पॉर्टेंट इलेवन आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स पड़े हैं जो इस जूस को बहुत ही अच्छा बनाते हैं और आपके इम्यून सिस्टम को अच्छा रखने में मदद करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी दोस्तों कपिवा ब्रांड का इम्यून केयर जूस। देखें, ये एक बहुत ही शानदार, एक फर्स्ट टाइम ऐसा जूस प्रोवाइड किया गया है जिसमें बहुत ही यूनिक टाइप से इसका स्पाइसेस, जूस जूसेस और हर्ब्स को मिलाकर बनाया गया ये जूस है जो आपकी इम्यून सिस्टम को अच्छा रखने में बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगा। अब बात कर लेते हैं इसके यूनिक इंग्रेडिएंट्स के बारे में कि क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें पड़े हैं जो इस जूस को यूनिक बनाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम इनके जूस की बात करते हैं, इनमें किन किन चीज़ों के जूस पड़े हैं। दोस्तों इसमें अमला जूस पड़ा है, गिलोय का जूस पड़ा है, साथ ही साथ और नीम, ये इन तीनों के जूस पड़े हुए हैं। अब बात करते हैं इनके इसमें हर्ब्स कौन-कौन सी पड़ी हुई हैं वो हम जान लेते हैं। दोस्तों हर्ब्स में इसमें टर्मरिक यूज़ की गई है, तुलसी यूज़ की गई है, अश्वगंधा यूज़ की गई है। तो ये इंपॉर्टेंट हर्ब्स भी इस जूस में पड़े हुए हैं। इंपॉर्टेंट स्पाइसेस में अगर मैं बात करूं तो उसमें मुलेठी पड़ी है, सौंठ पड़ी है दोस्तों, पिपलिका पड़ी है, काली मिर्च पड़ी है और दालचीनी पड़ी है। ये इतने इंपॉर्टेंट स्पाइसेस, इतने इंपॉर्टेंट हर्ब्स और जूस मिलके इस जूस को, इस इम्यूनिटी केयर जूस को यूनिक बनाते हैं। अब मैं इसके बारे में बताऊंगी दोस्तों कि आखिर इसमें यूनिकनेस क्या है, क्यों इसको यूनिक बोला जा रहा है। सबसे पहले मैं बात करती हूँ इसके आंवला के बारे में। दोस्तों जो आंवला है यानी कि जो अमला है, ये स्पेशली प्रिपेयर किया जाता है प्रतापगढ़ के जो आंवले होते हैं उनसे, जिसमें बहुत ही जो एक थोड़ा सा येलोइश कलर का आंवला आता है उसमें, जिसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी क्वालिटी, सबसे अच्छी क्वालिटी के आंवले पूरे इवन देश में मैं बोलूँ या विश्व में बोलूँ, प्रतापगढ़ के आंवले ही माने जाते हैं। इसलिए उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए इसमें सिर्फ आंवला प्रतापगढ़ वाला ही यूज़ किया गया है। दोस्तों जो इसमें हल्दी प्रयोग की गई है वो हल्दी ये राजापुरी हल्दी प्रयोग की गई है, जिसमें हाईएस्ट नंबर ऑफ करक्यूमिन मिलता है। करक्यूमिन आप सभी जानते हैं हमारे बॉडी के लिए जो हल्दी में पाया जाने वाला करक्यूमिन है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। सेकेंडरी जो करक्यूमिन होता है, मैंने अपने कई वीडियो में ये चीज़ बोली है कि जो करक्यूमिन होता है वो हमारा शरीर एब्जॉर्ब नहीं करता, उसके लिए हमें एक इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है जिसे बोलते हैं पेपरिन, और ये पेपरिन हमारे काली मिर्च में पाया जाता है। तो इसमें जो काली मिर्च भी इसलिए प्रयोग की गई है ताकि जो इसमें हल्दी में मिलने वाला करक्यूमिन है वो उसको 2000% उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव कर देता है और उसकी एब्जॉर्प्शन क्वालिटी को अच्छा करता है, ताकि हमारे शरीर में हाईएस्ट अमाउंट में वो करक्यूमिन एब्जॉर्ब हो सके। दोस्तों इसमें ऐसा कोई भी दोस्तों आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट्स नहीं डाले गए हैं, चाहे वो उसकी स्वीटनेस को बढ़ाने के लिए हो, ना ही कोई प्रिजर्वेटिव यूज़ किए गए हैं, ना ही कोई केमिकल यूज़ करें। पूरी तरह से प्योर और हर्बल है, इसमें कोई भी ऐसे आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट्स को नहीं यूज़ किया गया है। साथ ही साथ दोस्तों ये जीएमपी सर्टिफाइड है, इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो जीएमपी सर्टिफाइड है, तो ऑलरेडी चेक्ड है कि इसमें कोई भी हार्मफुल चीज़ें आपके शरीर में नहीं जाएंगी। अब बात करते हैं कि कौन लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिन लोगों में दोस्तों मेटाबॉलिज्म डिस्टर्बेंस ज़्यादा रहता है, जिनको मेटाबॉलिक डिसऑर्डर रहता है या डाइजेशन रिलेटेड परेशानी बहुत ज़्यादा रहती है, वो लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ जिन लोगों में बार बार बीमार होने की प्रवृत्ति रहती है, जल्दी जल्दी इनको इन्फेक्शन होता है, बुखार होता है, वो लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। थर्ड, जिनको भी कोई इन्फ्लेमेटरी बीमारी है, जैसे अर्थराइटिस है या पेट से संबंधित कोई बीमारी है, गैस्ट्राइटिस है, कोलाइटिस है, इन सब परेशानी में भी, या आपको हाथ पैरों में सूजन रह रहा है, उन किसी भी इन्फ्लेमेटरी कंडीशन में आप इस मेडिस इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये इन्फ्लेमेशन कम करने में बहुत ज़्यादा लाभप्रद होती है। अब हम बात करेंगे कि इसको हमें प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों इसमें जो बॉटल है मैं आपको उसको ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए काफ़ी बड़ी बॉटल है बिल्कुल, और आपको इसके कलर देख के समझ में आ रहा होगा कि ये एकदम प्योर है, इसमें कुछ भी नहीं यूज़ किया गया है। तो जब भी आप इसको प्रयोग करेंगे, इसको पहले आप बहुत अच्छे से शेक करें ताकि जो, और आप देखें बेस में इसके सेडिमेंट भी आ, मिलेगा, ताकि ये इसकी प्योरिटी को शो करता है कि जो भी मेडि जो हर्ब्स हैं या कंटेंट यूज़ किए गए वो एकदम प्योरेस्ट फॉर्म में यूज़ किए गए हैं, इसलिए जो आके नीचे बैठ जाते हैं। तो इसको जब भी आप प्रयोग कर रहे हैं तो पहले इसको अच्छे से ऐसे मिलाएं, और इसके साथ आपको एक छोटा सा कैप वाला ऐसे मिलेगा, इसमें आपको जो है मार्किंग दिखेगी, देखिए five M L, twenty five M L ऐसे करके थर्टी एम एल। तो ये मार्किंग के अकॉर्डिंग आपको लेना है। आपको प्रतिदिन तीस एम एल, देखिए ये लिखा है तीस एम एल, इसकी एक फुल कैप भर के सेम थर्टी एम एल अमाउंट में पानी को मिला के आपको पीना है सुबह में खाली पेट और रात्रि में अपने भोजन के आधे घंटे बाद, लाइक आपने डिनर किया, डिनर के आधे घंटे बाद यानी कि हाफ एन आवर के बाद आप इसको अगेन तीस एम एल फिल करके थर्टी एम एल पानी ही डाल के इसको आप पियेंगे। और ऐसा आप तब तक कर सकते हैं जब तक आपको लग रहा है कि आपकी immunity बहुत अच्छे से ग्रो नहीं कर गई, आपका डिफेंस सिस्टम पहले से बहुत बेहतर हो गया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हम इसको कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसको परचेज़ करने के लिए आप इनकी वेबसाइट W W W dot Kapiva dot in से परचेज़ कर सकते हैं।
दोस्तों कपिवा को आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टा पर कपिवा का Fitveda नाम का पेज है जिसको फॉलो कर सकते हैं, जहां आपको हेल्दी टिप्स, लाइफस्टाइल टिप्स दिए जाते हैं, जैसे कि workout routine, yoga practice, diet tips और हेल्दी फूड रेसिपी जैसे टिप्स। फेसबुक पर भी कपिवा का एक कम्युनिटी पेज है Wholesome Nutrition के नाम से, जिस पे जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर Ayurveda remedies, diet plan, healthy recipe के बारे में बताया जाता है, जिसको आप अपने लाइफस्टाइल में शामिल करके अपने आप को फिट और हेल्दी रख सकते हैं।
आप इसको परचेज़ करके लेना शुरू करें। आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों हमारी immunity को अच्छा रखना। हमारा इम्यून अच्छा है तो हम किसी भी सिचुएशन से अपने आप को बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि आजकल नई नई कोविड जा रहा है तो ब्लैक फंगस की परेशानी आ जा रही है, वो भी इम्यून सिस्टम के वजह से ही हो रहा है। तो हम अगर अपना इम्यून अच्छा रखेंगे तो हम हर परेशानी से अपने आप को बाहर निकाल लेंगे। तो अपने इम्यून को अच्छा रखें, स्वस्थ रहें। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक मेरे चैनल को आपने नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.